तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Seth freaking Rollins and Logan Paul के मैच के एंडिंग के बारे में, किस तरीके से आखिर ये मैच एंड हो सकता है। एंड ये मैच होने वाला है अपने लोगन पॉल के लिए स्पेशल, क्योंकि इसी दिन होने वाला है उनका हैप्पी वाला बर्थडे और फिलहाल जो है वो अपने बर्थडे के दिन Seth Rollins को हरा रखना चाहते हैं। बाकी इस मैच का पहला एंड ये हो सकता है कि मे बी हमें जो है इस मैच के अंदर शायद Seth Rollins के फैंस के लिए थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग चीज़ हो सकती है, क्योंकि इस मैच के अंदर लोगन पॉल जीत सकते हैं। ऑब्वियसली उनका बर्थडे तो डब्ल्यू डब्ल्यू उनके बर्थडे के दिन उनको जो है जिताना भी चाहेंगे। एंड दूसरी बात ये है कि यहाँ पर से लोगन पॉल भी जो है back to back back to back हारते आ रहे हैं। अभी फ़िलहाल उन्होंने रिसेंट टाइम में रोमन रेंस के साथ ही मैच हारा है, तो ये भी एक थिंग है। दूसरा एंड ये हो सकता है कि Seth Rollins मैच में जीते, क्योंकि Seth Rollins मतलब लगातार हर पेपर व्यू में हारते जा रहे हैं। अभी एलिमिनेशन चेंबर में Seth Rollins हारे एंड फिलहाल जो यही सेम चीज़ Seth Rollins के साथ होती कि हर बार चाहे कौन सा भी ओपोनेंट हो Seth Rollins हारते जा रहे हैं। एंड इवन मैंने आपको बताया भी था कि Seth Rollins का कितना बेकार Wrestlemania stat and guys Rollins की बहुत लंबी भी एक जो है रेसलमेनिया की लूजिंग स्ट्रिक चली आ रही है। इससे पहले रेसलमेनिया में कोडी रोड से आ रहे, इससे पहले सेजारो से हारे, इससे पहले भी हारे, मतलब वो जो है लास्ट टाइम अराउंड मेरे ख्याल से कुछ Wrestlemania 34 एंड 35 के अंदर ही जीते थे एंड चैंपियन बने थे। एंड इस साल में भी उनको जिताना चाहिए एंड मे बी इस वजह से Seth Rollins जीत सकते हैं। तीसरा एंड ये हो सकता है कि दोनों की राइवलरी और आगे बढ़े एंड मे बी थोड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू इसको और थोड़ा खींच सकती है लंबा है, इसलिए मे बी जो यहाँ पर लोगन पॉल में भी जीत सकते हैं। एंड इसके बाद इनकी राइवलरी में स्टिल आगे कंटिन्यू होते हुए दिखा दे सकती है एंड यहाँ पर से कुछ अलग में भी एंड हो सकता है। एंड कुछ जो है यहाँ पर मे बी कुछ जो अपने लोगन पॉल है वो किसी जो है डिस्ट्रैक्शन या फिर यहाँ पर जो है किसी चीप शॉट का यूज़ करके मैच, मैच में जो विक्ट्री अर्न करते हुए दिखा दे सकते हैं। तो ये फिलहाल कुछ मेरे ख्याल से एंडिंग हो सकती है इस वाले मैच की। बाकी अब let's see, मैं तो चाहता हूँ कि Seth Rollins ही जीते, लेकिन क्या पता लोगन पॉल भी जीत सकते हैं। बाकी फिलहाल आज की वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।